हेलो एवरीवन, मैंने एक लास्ट वीडियो बनाया था आप सभी बच्चों के लिए और लास्ट वीडियो में मैंने कहा था वो बच्चे सिर्फ उसका बेनिफिट ले जो स्टूडेंट के फाइनेंशियली वीक है, और उसमें मैंने कुछ डेट के बारे में बताया था, date sheet से रिलेटेड। तो date sheet में काफ़ी बच्चे कंफ्यूज हो रहे थे, सर हमारे कॉलेज में ये है वो है। तो आज मैं क्लियरिटी वीडियो बना दूं कि किसका क्या डेट पे एग्जाम होना है, ठीक है ना। तो चलिए मैं एक बार आपको बताता जाता हूं फटाफट। पहले मैं बात करूंगा रेगुलर कॉलेज, और ये bcom ऑनर्स के लिए मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, कंफ्यूज बिल्कुल भी मत होइएगा। bcom ऑनर्स के लिए बात कर रहा हूं, रेगुलर कॉलेज। रेगुलर कॉलेज का जो कॉर्पोरेट का पेपर है वो हमारा 26 तारीख को है, bcom ऑनर्स का कॉर्पोरेट का पेपर रेगुलर कॉलेज का, ठीक है। टाइमिंग मेंशन है आपको मॉर्निंग और या आफ्टरनून जो भी दे रखा हो। सर रेगुलर कॉलेज का कंपनी लॉ का पेपर जो है वो है हमारा 2 तारीख को। रेगुलर कॉलेज का कंपनी लॉ का जो पेपर है वो कितने तारीख को है सर? 2 तारीख को है कंपनी लॉ का पेपर। इसके बाद रेगुलर कॉलेज की बात करें हम, corporate account ka paper, अब sol की बात कर रहे हैं तो ये दोनों किसके लिए था सर? रेगुलर के लिए। Same SOL BCom honours, SOL BCom honours के अंदर 22 तारीख, यानी अभी जो आज तारीख है, आज 19 है, 20 21 22 को पेपर है कॉर्पोरेट का। और कॉर्पोरेट लॉ यानी company law, basically company law कह देता हूं, कई बार मेरे मुंह से ज्यादातर कॉर्पोरेट लॉ निकल जाता है। कंपनी लॉ जो होगा वो 30/7 को होगा, 30 जुलाई। तो क्लियर है, मैं सिर्फ दो सब्जेक्ट्स करवा रहा हूं, मैं दो सब्जेक्ट, बाकी सब्जेक्ट्स का आपको date sheet अच्छे से पता होगा, चेंजेस यही हुए थे मेनली। तो ये था, फिर दोबारा सुन लीजिए, रेगुलर कॉलेज का, कॉर्पोरेट का, सीए का paper kab hai? पेपर है 26 तारीख और sol का है 22 तारीख। लॉ का उसका है 2 तारीख को और इसका है सर 30 तारीख को। अब आ जाते हैं सर bcom प्रोग्राम। प्रोग्राम का चाहे बच्चा रेगुलर हो, चाहे sol हो, चाहे एनसी वेब हो, इसके एग्जाम की बात करें तो प्रोग्राम के केस के अंदर कॉर्पोरेट का पेपर 26 तारीख और ये लॉ का। इसका मतलब सर bcom प्रोग्राम किसी भी आ, मतलब रेगुलर sol एनसी वेब और bcom ऑनर्स रेगुलर, इन दोनों के एग्जाम एक ही दिन कंडक्ट करे जाएंगे। कैसे करे जाएंगे वो du वालों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो इस तरीके से होपफुली आपको date sheet में थोड़ा क्लियरिटी मिल गया, थोड़ा क्या पूरा ही मिल गया। बाकी सब्जेक्ट्स bcom प्रोग्राम वाले बच्चों के लिए आ, छुट्टियां नहीं पड़ रही बीच में, जब से date sheet चेंज हुआ ना तो बीच की छुट्टियां मिस हो गई है, तो उससे बहुत परेशान है। बाकी ऑनर्स वाले बच्चे तो अभी कर रहे होंगे, अभी एग्जाम देंगे वो। तो होपफुली आपको इस वीडियो से date sheet क्लियरिटी के लिए सिर्फ मैंने बना दिया फॉर द पर्पस, क्योंकि बहुत बच्चे बोल रहे थे सर सही कह रहे थे, कुछ बोल रहे थे और कंफ्यूज कर दिया सर ने, तो, तो उसके अकॉर्डिंगली। तो चलिए मिलते हैं हम इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में। अगली वीडियो में जो एचआरएम का पेपर है उससे रिलेटेड मैं कुछ बता दूंगा कि किस तरीके से आपको कौन-कौन से टॉपिक्स कर लेना चाहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.